नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का STUDY WITH GYAN PRAKASH में। UPPSC प्रारंभिक परीक्षा 2020 के लिए ये जीएस का सेट नंबर है 8। तो शुरू करते हैं आज के इस सेट को और सारे प्रश्न आपको मिलेंगे आज GEOGRAPHY से। सारे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, वीडियो को अंत तक देखिएगा। देखिए, जब आप लोग स्टडी करें या कोई भी काम करें तो धैर्य बनाए रखिए। कहते हैं कि जो लोग बहुत तेज पढ़ते हैं उन्हें दोबारा रिवीजन की भी ज़रूरत पड़ती है, यानी कि उनके दिमाग में बातें अस्थायी रूप से नहीं जाती हैं। ले, लेकिन जो लोग धैर्य के साथ धीरे-धीरे पढ़ते हैं तो उन्हें हर चीज़ अच्छे से याद होती हुई आगे बढ़ती है। तो जब भी आप लोग स्टडी करें तो बहुत ही मन लगा के करें, समय की परवाह मत किया करें। तो क्वेश्चन नंबर 1 से करेंगे स्टार्ट। विषुवत रेखीय प्रदेश का पर्यावरण पौधों के अनुकूल है पर मनुष्य के नहीं। कारण दिया गया है कि विषुवत रेखीय प्रदेश में औसत वार्षिक तापांतर बहुत कम है। अब चार कूट यहाँ पर दिए गए हैं और उसके मुताबिक आपको सही जवाब देना है। तो ये हो गई हमारी पृथ्वी, बीचों बीच इस जो रेखा है इसको दो भागों में कर दिए डिवाइड, तो उसे कहेंगे इक्वेटर या विषुवत रेखा। आसपास के जो प्रदेश होते हैं उन्हें कहा जाता है विषुवत रेखीय प्रदेश। तो थोड़ा सा डिफाइन करना जरूरी था। अब यहाँ पर जो स्टेटमेंट है और रीज़न है दोनों ही सही हैं, लेकिन जो रीज़न है वो स्टेटमेंट का सही स्पष्टीकरण नहीं है, तो हम इस, इसको आंसर करेंगे ऑप्शन बी के रूप में। ठीक है, तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन बी। निम्नलिखित में किस द्वीप युग्म को 10 डिग्री चैनल अलग करता है? तो लक्षद्वीप और मिनिकॉय, दक्षिणी अंडमान और मिनी अंडमान, अंडमान और निकोबार, पंबन और मन्नार को। तो बात यहाँ पर हो रही है 10 डिग्री चैनल के बारे में। तो दोस्तों याद रखना कि जो 8 डिग्री चैनल है वो मालदीव और मिनिकॉय के बीच में है। ठीक है, 8 डिग्री चैनल मालदीव और मिनिकॉय के बीच में है। जो 9 डिग्री चैनल है ये लक्षद्वीप और मिनिकॉय को अलग करती है। 10 डिग्री चैनल छोटा अंडमान और कार निकोबार के मध्य है, जबकि ग्रैंड चैनल अलग करता है सुमात्रा और निकोबार को। तो ये जो मुख्य चैनल हैं इसके बारे में आप लोग बिल्कुल इसको रट लेना आप, क्योंकि इनमें से कोई ना कोई एक क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है UPPSC के द्वारा। अब यहाँ पर देखिए कोयला क्षेत्र दिया गया है और संबंधित राज्य दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है। करमपुरा जो कोयला क्षेत्र है ये झारखंड में स्थित है, ये सही है। सिंगरेनी जो ये आंध्र प्रदेश में है क्या? नहीं, ये आंध्र प्रदेश में नहीं है, ये मध्य प्रदेश में है। ठीक है, तो हमारा जवाब बनेगा सिंगरेनी। सिंगरेनी मध्य प्रदेश में है, यहाँ पर दिया गया है आंध्र प्रदेश, यानी कि यही विकल्प यहाँ पर सुमेलित नहीं है। नेवली तमिलनाडु में स्थित है और कोरबा छत्तीसगढ़ में, तो बाकी विकल्प यहाँ पर सुमेलित हैं।
लैब्स जनजाति के लिए जाना जाता है, लैब्स जनजाति तो अलास्का, स्कैंडिनेविया, ग्रीनलैंड या फिर आइसलैंड। तो दोस्तों याद रखना जो लैब्स जनजाति है ये जानी जाती है स्कैंडिनेविया के लिए, ठीक है। तो ऑप्शन बी हमारा सही जवाब है। रुकवा झील क्षेत्र जो कि तंजानिया में है, निम्नलिखित में किस खनिज उत्पाद के लिए जानी जाती है? रुकवा झील क्षेत्र, प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है और इसका सही जवाब क्या होगा? अभ्रक, कोयला, लौह अयस्क या फिर सोना। तो दोस्तों याद रखना रुकवा झील क्षेत्र जो कि तंजानिया में है ये कोयले के लिए जानी जाती है। तो ऑप्शन बी हमारा सही जवाब है। प्रायद्वीपीय भारत निम्न हिम निम्न हिम युगों में से किस युग में हिमानीकृत हुआ था? प्रायद्वीपीय भारत निम्न हिम युगों में से किस युग में हिमानीकृत हुआ था? तो यहाँ पर ह्यूरोनियन युग, कार्बोनिफेरस युग, प्लिस्टोसिन युग और लिटिल हिम युग के बारे में बताया गया है। सही जवाब इसका होगा ऑप्शन बी। तो कार्बोनिफेरस हिम युग में दक्षिणी गोलार्ध में हिमावरण का व्यापक विस्तार हो गया था। देखिए दक्षिणी गोलार्ध का मतलब ये हमारी पृथ्वी हो गई, ये इक्वेटर हो गया, ऊपर की तरफ जो गोलार्ध है ये उत्तरी गोलार्ध, नीचे की तरफ है दक्षिणी गोलार्ध। तो यहाँ पर कार्बोनिफेरस युग में दक्षिणी गोलार्ध में हिमावरण का व्यापक विस्तार हुआ था, जिस कारण दक्षिण गोलार्ध में ब्राजील, फॉकलैंड, दक्षिण अफ्रीका के कारू प्रदेश, प्रायद्वीपीय भारत, ऑस्ट्रेलिया तथा अटलांटिक में हिम प्रसार हो गया था। कार्बोनिफेरस हिमयुग में सभी स्थलपिंड तक स्थल भाग के रूप में थे। दक्षिणी युग वर्तमान डरबन के पास था और इस तरह दक्षिणी युग पेंजिया के पास था। असुमेलित को पहचानिए। लौह अयस्क क्षेत्र और उत्पादक देशों में जो मैच नहीं है सही उसको आपको पहचानना है। Lorraine France, Midland UK, Kiruna Bharat, Kostanay France. तो असुमेलित है इसमें कौन सा युग्म? जी हाँ, ऑप्शन सी। किरुना कहाँ पर स्थित है? किरुना स्वीडन में है, लॉरेन फ्रांस में है, मिडलैंड यूके में स्थित है, कोस्ताने फ्रांस में। कौन सा कथन सही नहीं है? ओसाका को पूर्व का मानचेस्टर कहा जाता है, तो ये बिल्कुल सही है। जापान के सभी लोहा इस्पात उद्योग ये दक्षिणी तटीय क्षेत्रों में स्थित हैं, ये भी सही है। जापान का उत्तरी काई उसु क्षेत्र सूती वस्त्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, ये भी सही है। पूर्वी एशिया में जापान जलयान निर्माण उद्योग में अग्रणी है, ये बिल्कुल गलत है। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन डी।
असुमेलित को पहचानिए। अब यहाँ पर झीलों के नाम दिए गए हैं और आपको ये बताना है कि इसमें गलत युग्म कौन सा है। लोनार झील ये महाराष्ट्र में है, सही है। कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में है। वेम्बनाड है केरल में। लोकटक झील क्या यह उत्तर प्रदेश में है? नहीं दोस्तों, ये मणिपुर में स्थित है। तो सही जवाब है मणिपुर। तो ये असुमेलित है, यानी कि सही जवाब होगा ऑप्शन डी। निक्स और हाइड्रा ये जो सैटेलाइट हैं यानी कि चंद्रमा है, वो किस ग्रह के हैं? प्लूटो, शुक्र या बृहस्पति के या फिर बुध के? सही जवाब इसका बनेगा फ्रेंड्स ऑप्शन ए। याद रखिएगा, निक्स और हाइड्रा ये प्लूटो के चंद्रमा हैं। भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना कहां पर की गई थी? दार्जिलिंग, शिवसमुद्रम, मोहरा या खोफोली? सही जवाब इसका बनेगा भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना अठारह सौ सत्तानवे में पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में हुई थी, सिंद्रापोंग में। क्योंकि जो दूसरा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट था वो 1902 में कर्नाटक में शिव समुद्रम में लगाया गया था। तो दूसरा वाला लगाया था शिव समुद्रम में, पहला लगा था दार्जिलिंग में। भारत में सर्वप्रथम खनिज तेल का कुआं कहां पर खोदा गया था? तो प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला जो खनिज तेल का कुआं था उसकी खुदाई कहां पर हुई थी? डिगबोई, माकुम, नरकटिया या फिर लकवा? सही जवाब है ऑप्शन बी। तो भारत में खनिज तेल के खनन का प्रारंभ असम के डिगबोई नामक स्थान से किया गया था, जिसमें खनिज तेल का प्रथम कुआं माकुम में 1867 में खोदा गया था। तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन बी। गंगा नदी उदाहरण है पूर्ववर्ती अपवाह का, अनुवर्ती अपवाह का, अक्रमवर्ती अपवाह का या फिर परवर्ती अपवाह का। तो दोस्तों जो गंगा नदी है ये पूर्ववर्ती अपवाह का एक उदाहरण है। हिमालय से प्रवाहित होने वाली नदियां पूर्ववर्ती अपवाह की उदाहरण है। सभी नदियां ये हिमालय से प्रवाहित होते हुए निरंतर अपरदन का कार्य करती हैं, अतः ये गार्ज या महाखंड का निर्माण भी करती हैं और समुद्र के समीप डेल्टा का भी निर्माण करती जाती हैं। कौन सा हिमनद सबसे बड़ा है? सियाचिन, बाल्टोरो, चोलोलुंगमा या फिर बियाफो? सही जवाब है यहाँ पर ऑप्शन ए, सबसे बड़ा जो हिमनद है वो है सियाचिन। तो दोस्तों सियाचिन हिमनद की जो लंबाई है वो 70 वर्ग किलोमीटर है। बाल्टोरो की लंबाई है 62 वर्ग किलोमीटर, चोलोलुंगमा है 42 वर्ग किलोमीटर और बियाफो है 60 वर्ग किलोमीटर।
संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिणी कैलिफोर्निया में मृत घाटी उदाहरण है। तो अमेरिका का जो दक्षिणी कैलिफोर्निया है उसमें जो मृत घाटी है वो एक रिफ्ट घाटी है। तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। और ये जो मृत घाटी है वो अपनी उष्णता के लिए विश्व प्रसिद्ध है। यहाँ पर इतनी अधिक गर्मी पड़ती है कि जीवन का बचना असंभव हो जाता है, इसीलिए इसे मृत घाटी कहा जाता है। निम्न नदियों में कौन अपने मार्ग का परिवर्तन करने के लिए कुख्यात है? सही जवाब इसका फ्रेंड्स कोसी नदी, यानी कि ऑप्शन बी। इसे बिहार का शोक भी कहा जाता है। यह पूर्वी नेपाल से निकलकर बिहार के सहरसा जिले को पार करके खगड़िया के निकट गंगा के बाएं किनारे को मिलती है। 1818 में सूती वस्त्र कारखाना निम्न क्षेत्र से शुरू हुआ था। तो 1818 में जो सूती वस्त्र कारखाना था वो पश्चिम बंगाल में लगाया गया था, लेकिन ये कारखाना फेल हो गया। अगली बार अठारह सौ चौवन में दूसरा कारखाना स्थापित किया गया महाराष्ट्र के मुंबई में। तो याद रखना कि 1818 में पश्चिम बंगाल के कोलकाता में पहली सूती जो कपड़े होते हैं, सूती कपड़े का कारखाना लगाया गया था, लेकिन यह असफल था। अठारह सौ चौवन में दूसरा सूती मिल मुंबई में लगाया गया था। अच्छा बताइए कि प्रमुख काजू उत्पादक राज्य कौन-कौन से हैं? गोवा, महाराष्ट्र, केरल और कर्नाटक। तो देखिए यहाँ पर सही जवाब क्या बनेगा? पहले स्थान पर आता है केरल, दूसरे स्थान पर आता है महाराष्ट्र, तीसरे स्थान पर आता है आंध्र प्रदेश। यानी कि काजू का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला जो राज्य है वो है option C, that is Kerala. कौन सा प्रवाल द्वीप है? न्यूमूर, कार निकोबार, अंडमान या फिर लक्षद्वीप। सही जवाब इसका होगा लक्षद्वीप। और अंडमान निकोबार जो द्वीप है ये ज्वालामुखी से निर्मित है। निम्नलिखित में कौन सी नदी भ्रंश घाटी से प्रभावित होती है? भ्रंश घाटी कृष्णा, गोदावरी, तापी या फिर कावेरी। तो फ्रेंड्स भारत में भ्रंश घाटी से होकर बहने वाली नदियां हैं नर्मदा, तापी और दामोदर। बंगाल की खाड़ी की ओर प्रभावित होने वाली नदी दामोदर भी भ्रंश घाटी का ही निर्माण करती है। तो तापी नदी मध्य भारत के बैतूल जिले के मुल्ताई के निकट सतपुड़ा पहाड़ियों से निकलती है और भ्रंश घाटी का निर्माण कर अरब सागर में जा मिलती है। तो भ्रंश घाटी से होकर बहने वाली जो नदियां हैं वो है नर्मदा, तापी और दामोदर। तो यहाँ पर सही जवाब क्या होगा? नर्मदा, तापी और ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। भ्रंश घाटी क्या होती है, जिसको आप रिफ्ट वैली कहते हैं? तो भ्रंश घाटी तब बनती है जब दो भ्रंश रेखाओं के बीच की चट्टानी स्तंभ नीचे धंस जाती है। जब तनाव जनित बल के कारण दो भूखंडों का विपरीत दिशा में खिसकाव होता है। भ्रंश घाटियां लंबी, सकरी व गहरी होती हैं। इन्हें जर्मन में ग्रॉबेन भी कहते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये थे आज के 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज ऑफ GEOGRAPHY और उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। छोटे-छोटे वीडियोस आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे, आपके नॉलेज को इंक्रीज करेंगे, आपके इंटरेस्ट को बनाए रखेंगे और आप खुद का मूल्यांकन भी कर सकेंगे। तो डेली जो भी वीडियोज अपलोड होते हैं उसको आप तुरंत देख लिया करें, उसको बिल्कुल अगली बार के लिए मत छोड़ा करें कि ठीक है थोड़ी देर के बाद, क्योंकि थोड़ी देर के बाद आपके पास नया काम होगा और आप वीडियो को वॉच नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, लगातार बने रहिए हमारे साथ, हम लगातार आपके लिए सबसे अच्छे प्रश्नों का सेट लेकर आते रहेंगे। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। इस लेक्चर की पीडीएफ आपको मिल जाएगी हमेशा की तरह हमारे टेलीग्राम चैनल से। बहुत बहुत धन्यवाद। हैव ए ग्रेट डे। जय हिंद।